एशिया का दिल, साम्राज्यों का कब्रिस्तान और अन्य सामान्य नामों से संदर्भित अफ़गानिस्तान की आंतरिक स्थिति समस्याग्रस्त बनी हुई है।
स्थिति।
यह युद्धग्रस्त देश का परेशान अतीत है जिसने इसे आधुनिक और शांतिपूर्ण देश बनने नहीं दिया। अगस्त 2021 में जल्दबाजी में अमेरिकी वापसी के बाद कट्टरपंथी, प्रतिगामी और क्रूर तालिबान शासन द्वारा कब्जा किए जाने के बाद अफ़गानिस्तान की स्थिति इसके निवासियों और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय दोनों के लिए समस्या बनी हुई है। कोड़े मारना, पत्थर से मारना और महिला शिक्षा पर प्रतिबंध जैसे प्रतिगामी कानूनों के लागू होने की खबरें फिर से आ रही हैं, लेकिन सूची यहीं नहीं समाप्त होती है। अफ़गानिस्तान की आदिमवादी शासन ने अलकायदा, टीटीपी, आईएसआईएस और अन्य जैसे विभिन्न आतंकवादी संगठनों की मेजबानी और शरण देकर अपने पड़ोसियों पर अपना एजेंडा लागू करने की योजनाओं का विस्तार किया है। यह अपने पड़ोसियों के लिए एक सक्रिय खतरा बन गया है। इसके अलावा इसने पड़ोसी राज्यों की भूमि पर दावा भी किया है। इससे एक बड़े पैमाने पर युद्ध होगा, हालाँकि ईरान और पाकिस्तान के साथ छिटपुट झड़पें जारी हैं।
मुझे तुमसे प्यार है।
हमारे साथ बने रहें ताकि आप साम्राज्यों के कब्रिस्तान के बारे में और जान सकें और कैसे यह आत्मविनाश की राह पर है और किस तरह यह इसे विनाश की ओर ले जाएगा। पड़ोसी देशों के लिए युद्ध के खतरे की वजह कैसे बन रहा है अफ़गानिस्तान? इससे पहले आइए यह जान लेते हैं कि उसके अशांत अतीत ने उसकी वर्तमान उन्मत्तता की जड़ कैसे रखी। पिछले कई सहस्राब्दियों से अफ़गानिस्तान वैश्विक मामलों के केंद्र में रहा है। सिकंदर महान के समय से वह इलाका जो अब अफ़गानिस्तान में है, आक्रमणकारियों के लिए मार्ग रहा है। इनमें से कुछ आक्रमणकारी वहीं स्थायी तौर पर बस गए। इसके कठोर इलाके और कठिन स्वभाव के निवासियों ने अफगानों को एक गर्वित राष्ट्र बना दिया है और यहीं से उनकी समस्याओं की जड़ें शुरू होती हैं।
क्षेत्रीय विवाद।
पड़ोसी राज्यों के साथ आज के समय में अफ़गानिस्तान को उपनिवेशवाद के दौर में विशेष महत्व मिला, क्योंकि यह अमीर और गरीब के बीच बफर जोन का काम करता
शांति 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 शांति।
रूस और ग्रेट ब्रिटेन।
था। हालाँकि दोनों देशों ने इसे उपग्रह राज्य बनाने की कोशिश की, लेकिन कोई भी इसमें सफल नहीं हो सका।
कठिनाई के कारण गति।
भूगोल और अन्य परिस्थितियाँ जो इसे आक्रमणकारियों के लिए एक अप्रिय क्षेत्र बनाती हैं। पहला एंग्लो अफगान युद्ध 1838 से 1842 तक हुआ था। यह युद्ध ब्रिटिशों के रूस को रोकने के प्रयासों के परिणाम स्वरूप हुआ था। इस प्रयास में 200 से अधिक ब्रिटिश जाने गईं, लेकिन कोई लाभ नहीं हुआ क्योंकि युद्ध के बाद ब्रिटिश सैनिकों को भारत वापस बुला लिया गया था। दूसरा एंग्लो अफगान युद्ध ब्रिटिश के लिए और भी भयानक अनुभव साबित हुआ। यद्यपि मरे हुए सैनिकों की कुल संख्या अज्ञात है, दोनों पक्षों के बीच मौतों की अनुमानित संख्या लगभग दस हज़ार है।
बहुत बढ़िया।
ब्रिटिश ने अफ़गानिस्तान को नियंत्रित करने के लिए सबसे अच्छा संभव प्रयास किया, लेकिन यह एक मायावी संघर्ष साबित हुआ। तेज़ी से आगे बढ़ते हुए उन्नीस सौ उनहत्तर में सोवियत अफ़गानिस्तान में आए, लेकिन अफगानों की दृढ़ता और संयुक्त राज्य अमेरिका और उसके सहयोगियों के समर्थन ने सोवियतों के लिए इस क्षेत्र को बनाए रखना असंभव बना दिया। अनुमानित संख्या के अनुसार आई पंद्रह हज़ार सोवियत सैनिक मारे गए, तिरपन हज़ार से अधिक घायल हुए, जबकि चार पंद्रह हज़ार से अधिक वहाँ बीमार पड़े। टैंकों, विमानों और अन्य सैन्य उपकरणों का नुकसान भी महत्वपूर्ण है, जिससे अरबों में वित्तीय हानि हुई। सोवियत वापसी के एक दशक बाद भी अफ़गानिस्तान शांति प्राप्त नहीं कर सका। एक दूसरे से लड़ने वाले गुटों के कारण कट्टरपंथी तालिबान का उदय हुआ, जिसने बड़े क्षेत्र पर नियंत्रण करने के बाद वैश्विक आतंकवादी संगठनों को पनाह देना और उनकी मेजबानी करना शुरू कर दिया। इसका परिणाम न्यूयॉर्क सिटी संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्विन टावर्स पर नौ ग्यारह के हमले थे। तालिबान शासन ने अमेरिका का क्रोध खींचा और अफ़गानिस्तान पर अक्टूबर 2001 में हमला हुआ। अमेरिका और उसके सहयोगी 15 अगस्त 2021 तक अफ़गानिस्तान में रहे, लेकिन तालिबान को मिटा नहीं सके। वे एक समझौते के परिणाम स्वरूप फिर से सत्ता में आ गए और अफ़गानिस्तान फिर से उसी स्थिति में वापस आ गया जहाँ 2001 में था। 2.3 ट्रिलियन डॉलर का अनुमानित खर्च 2300 अमेरिकी सैन्य कर्मियों 3917 अमेरिकी ठेकेदारों और 1144 सहयोगी सैनिकों की हानि के बावजूद अफ़गानिस्तान तालिबान के हाथों में गिरने से नहीं बचा। और यहीं से अफ़गानिस्तान की एक और समस्या की उत्पत्ति होती है, जो उसके पड़ोसियों की सुरक्षा के लिए खतरा बन रही है। अफ़गानिस्तान अपने सभी पड़ोसियों के साथ युद्ध की ओर बढ़ रहा है और उसके पास इस युद्ध के अपने कारण हैं। पाकिस्तान से लेकर ईरान, चीन और तीन अन्य स्थान देशों तक से उसके पड़ोसियों के साथ मनमुटाव है। इसमें धार्मिक मतभेद, कट्टरपंथी दृष्टिकोण और क्षेत्रीय दावे जैसी चीज़ें शामिल हैं। सबसे पहले पाकिस्तान, जो अफ़गानिस्तान का पूर्व और दक्षिणी पड़ोसी है, तालिबान के अधिग्रहण के बाद सबसे अधिक खतरे में है। अपने औपनिवेशिक इतिहास के कारण पाकिस्तान दुर्गंध रेखा को न मानने के अफगान राष्ट्रवादियों के बार बार के आह्वान का सामना कर रहा है, जो इसे एक काल्पनिक रेखा मानते हैं, जिसे डूरंड रेखा कहा जाता है। यह गंधमक संधि का परिणाम थी जो कब्जा करने का कारण बनी।
एक सीमा क्षेत्र में।
बलूचिस्तान और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में थी, जो ब्रिटिश राज के अधीन थे। इन संधियों की आधिकारिक स्थिति के बावजूद अफगान राष्ट्रवादियों ने पाकिस्तानी प्राधिकरणों को हिला दिया, जिसके कारण विवादित क्षेत्रों और सीमाओं के कब्जे की मांग की गई।
मैं इसे मानता हूँ। यह अभी अभी हुआ।
तालिबान के शासन द्वारा टीटीपी, अल कायदा और अन्य आतंकवादी संगठनों को शरण देने के कारण पाकिस्तान एक गंभीर अस्तित्व संकट का सामना कर रहा है, जिसमें हज़ारों मौतें हो रही हैं, जिससे एक संपूर्ण युद्ध हो सकता है।
Darts.
पाकिस्तानी अधिकारियों द्वारा सीमा पर झड़पें और हवाई हमले सामान्य हो गए हैं। पानी की समस्याएँ एक और मुद्दा हैं जो इन दो पड़ोसियों के बीच संबंधों को और तनावपूर्ण बना देती हैं। बाँध, पोर्च और अन्य अवसंरचना परियोजनाओं के निर्माण की योजनाएँ लंबित हैं।
नदियों के मार्ग को बदल दिया।
पाकिस्तान की बंजर भूमि जो स्थिति को और बढ़ाती है।
अफगानिस्तान के पश्चिमी पड़ोसी ईरान वर्तमान परिदृश्य में अब सुरक्षित नहीं है। सुन्नी कट्टरपंथी इस्लाम के संस्करण को बढ़ावा देने और अन्य सभी संस्करणों को दबाने के तालिबान के एजेंडे ने इसे सीधे ईरान के साथ संघर्ष में ला दिया है। यहाँ तक कि ईरान के पूर्व राष्ट्रपति महमूद अहमदीनेजाद ने भी तालिबान के कार्यों के लिए उन्हें शैतानी पंथ कहा है। पानी की समस्याएं भी तनावपूर्ण संबंधों को बढ़ा रही हैं, जहां हेलमंद नदियों को लेकर विवाद दोनों धर्मतंत्रों के बीच बड़े युद्ध का कारण बन सकता है। सिस्तान और बलूचिस्तान के ईरानी प्रांत पानी की कमी और सूखे का सामना कर सकते हैं पानी के मुद्दे के कारण। सोचिए, अफगानिस्तान की हर पड़ोसी से समस्याएं रही हैं और उसने 1950 के दशक में ईरान के साथ पानी के आवंटन की संधि के बावजूद हेलमंद नदी पर दो बांध बनाए। हाल ही में ईरान द्वारा पानी के संसाधनों के आवंटन की मांग से दोनों पक्षों के बीच शब्दों का युद्ध भी हुआ। इस शब्दों के युद्ध की तीव्रता सीमा झड़पों में बदल गई, जिससे एक अफगान सैनिक और दो I R G dot C guard की मौत हो गई। एक दिलचस्प तथ्य यह है कि हेलमंद नदी इन दोनों देशों के बीच की सीमा रेखा भी है। एनआरडैफ के अनुसार एक और कारण है कि तालिबान शासन ने खुलकर ईरान के मुल्ला शासन को धमकी दी है। अहमद मसूद और अमरुल्ला सालेह जैसे प्रतिरोधी गुटों के नेता भी ईरान में हैं, जिससे स्थिति की गंभीरता और बढ़ जाती है। अब भी यह देखना बाकी है कि तालिबान इस स्थिति को कैसे संभालेगा और कब तक खुद को रोक पाएगा। तालिबान शासन ने जब से अफगानिस्तान पर कब्जा किया है, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान भी सुरक्षित नहीं है। सीमा झड़पें, ट्रकों की जब्ती और अन्य उत्तेजक कार्रवाइयों ने इन देशों से सीमा बंद करवा दी है। तालिबान ने विभिन्न प्रांतों में आतंकवादी संगठन लश्कर मंसूरी के आत्मघाती हमलावरों की बटालियन तैनात की है, जिससे इन मध्य एशियाई राज्यों की चिंता बढ़ गई है। तालिबान आतंकवाद से दूर नहीं रहेगा और अंततः इन राज्यों के पास पलटवार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचेगा। हालांकि तुर्कमेनिस्तान आधिकारिक रूप से तालिबान शासन को मान्यता नहीं देता, लेकिन इसका क्षेत्र अफगानिस्तान से हेरोइन और अन्य ड्रग्स की तस्करी के लिए उपयोग हो रहा है। वैचारिक अंतर वह मुख्य कारणों में से एक है जो अफगानिस्तान के तालिबान शासन और उसके पड़ोसियों के बीच तनाव पैदा करता है। आतंकवादियों को आश्रय देना तालिबान शासन की प्रमुख विशेषताओं में से एक है। तालिबान ने ईस्ट तुर्किस्तान आंदोलन को वित्तीय सहायता दी और समर्थन किया, और यह पिछले कुछ दशकों से चीन के लिए एक गंभीर चिंता बन गया। भले ही चीन मौजूदा तालिबान शासन के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखता हो, लेकिन यह तालिबान के लिए अभी भी एक चिंता का विषय है। वह दिन दूर नहीं जब सिनो अफगान सीमाओं पर जिहाद के आह्वान सुनाई देंगे, जो वैश्विक महाशक्ति को हिला देंगे। अगस्त 2021 में गनी सरकार के पतन ने देश में अराजकता ला दी। तालिबान ने उम्मीद से जल्द ही देश पर कब्जा कर लिया और उन्हें बड़े पैमाने पर हथियार और गोला बारूद का भंडार मिल गया। अमेरिकी अनुमान के अनुसार लगभग सात अरब डॉलर मूल्य के हथियार अफगानिस्तान में छोड़ दिए गए।
बख्तरबंद वाहन, हेलीकॉप्टर और आधुनिक युद्ध के अन्य उपकरण एक बर्बर पंथ के हाथों में छोड़ दिए गए। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस गोला बारूद का इस्तेमाल आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। इसका एक स्पष्ट उदाहरण है पाकिस्तान के केपी और बलूचिस्तान के क्षेत्रों में आतंकवादी गतिविधियाँ। अफगानिस्तान के तालिबान शासन द्वारा प्रायोजित आतंकवादी गतिविधियों के कारण हजारों सैन्य और पुलिस कर्मियों की मृत्यु हो चुकी है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को इन आतंकवादी तत्वों पर नियंत्रण रखने और यदि यह सब जारी रहता है तो परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहने की चेतावनी दी है। ईरानी और अफगान सीमा रक्षकों के बीच संघर्ष या सीमा बंद होने से भी बढ़ते तनाव का संकेत मिलता है, जो तीव्र वृद्धि का कारण बन सकता है। यदि तालिबान की दुस्साहसिकता जारी रहती है तो उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान सैन्य कार्रवाई से खुद को रोक नहीं पाएंगे। वर्तमान परिदृश्य इस प्रश्न को जन्म देता है कि क्या अफगानिस्तान वास्तव में अपने पड़ोसियों के साथ पूर्ण युद्ध की ओर बढ़ रहा है। इसका उत्तर हाँ हो सकता है, क्योंकि कोई भी राज्य विदेशी हस्तक्षेप, विशेष रूप से आतंकवाद के खिलाफ लंबे समय तक समझौता नहीं कर सकता।
फिर से ये खेल का अंत है।
ठीक है। और मध्य में आ रहे हैं
अब घर जाने का समय है।
मूल संगठन अमेरिका की वापसी ने पाकिस्तान और ईरान से प्रतिशोध जारी रखा है और अब सैन्य राज्यों से इस समस्या को खत्म करने की मांग की जा रही है।
मेजर टेरी।
एक नाव है।
ये देखने वाली बात है कि अफगान लोग अपने अवैध शासकों की लापरवाही के कारण कितना कष्ट भुगतेंगे। मानव तबाही, दो परमाणु शक्तियों पर प्रभाव, इस्लामिक मिलिटेंसी और सीमाओं पर बढ़ते तनाव तालिबान की खतरनाक चाल का परिणाम हो सकते हैं।
थो, थोड़ा नीचे काट।
व्यापार और संबंधित परिणाम भी सामने आ सकते हैं। तालिबान को यह समझना चाहिए कि आतंकवाद को लगातार समर्थन देने की उनकी नीति को अधिक समय तक सहन नहीं किया जा सकता। वे आंतरिक समस्याओं से ध्यान भटकाने के लिए पड़ोसियों के साथ पूर्ण युद्ध की तलाश कर सकते हैं, लेकिन इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। हमारे अफगानिस्तान वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसे और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।